This video we are going to see the Green's theorem. तो ये ग्रीन्स थ्योरम का फॉर्मूला है, यहाँ पे मैंने लिख दिया है, that is integral C P D x plus Q D Y equal to integral double integration आता है यहाँ पे, bracket Q with respect to X क्या है minus P with respect to Y D x D Y. तो ये फॉर्मूला है इसका ग्रीन का। तो इसमें होता क्या है, आपको वर्क डन निकालने का, अगर क्वेश्चन में बोला है तो आपको वर्क डन भी निकालना है, तो वो तो आपको पता है integration of F bar dot D R रहता है। अभी एफ बार तो आपको क्वेश्चन में दिया रहता है, एग्जाम्पल यहाँ पे लिया हूँ मैं, तो ये क्वेश्चन लिया, इसमें आपको एफ बार दिया है, यहाँ पे कुछ तो है term U I plus V J plus W K, तो ये जो अननोन टर्म है उसको मैंने यू वी डब्ल्यू नाम दिया। तो यहाँ पे ऐसे यहाँ पे three x minus two Y है, यहाँ पे two x plus three Y है, यहाँ पे वाई स्क्वायर है प्लस यहाँ पे आई जे के है। तो ये जो एफ बार है इसको मैं यहाँ पे पुट करूँगा, जो क्वेश्चन है यहाँ पे, इंटू ये जो डी बार है वहाँ पे मैं डी एक्स आई जे के आ गया। इसके बाद ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे आई प्लस जे प्लस ये जो के है ये डॉट प्रोडक्ट में इसके साथ, तो आई इंटू आई वन होता है, तो आपका जो क्वेश्चन है वो with respect to D x हो जाएगा। जैसे ये वाले क्वेश्चन में मैंने लिया, क्वेश्चन यहाँ पे लिख दिया I J K dot product of this D R वाला यहाँ पे लिख दिया मैंने। तो फिर इसको मैं करूँगा तो यहाँ पे क्वेश्चन में z इक्वल टू ज़ीरो पहले ही दिया है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो z वाला है के वाला बार ये तो डायरेक्टली ज़ीरो हो गया, तो हमको सिंपली आई और वाई जे है, तो यहाँ पे आई जे डी एक्स जो है वो इसको जाएगा और डी वाई इसके साथ है, तो इसको मैंने ऐसे लिख दिया यहाँ पे डी एक्स डी वाई और डी जेड का टर्म यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा, तो नेक्स्ट स्टेप में मैंने लिख दिया यहाँ पे। तो उसके बाद जो मिल रहा है मेरे को ये फॉर्म में मिल रहा है, यहाँ पे कुछ है डी एक्स है प्लस यहाँ पे कुछ है वैल्यू डी वाई है, तो इसको मैंने P D x plus Q D Y ऐसे मैं फॉर्म में मिल गया मेरे को। तो यही हमारा क्वेश्चन यहाँ पे था ग्रीन्स थ्योरम का formula, that is P D x plus Q D Y, ये हमको मिल गया ये फॉर्म में। अभी this is equal to this, तो हमको ये मिल सकता है यहाँ पे। तो पहले यहाँ से आपको पी और क्यू मिल गया, इसको हम अलग से लिख देंगे। जैसे यहाँ पे मिला है जो पी क्या मिला है three x minus two Y and then Q क्या मिला है two x plus three Y, तो इसको मैंने यहाँ पे लिख दिया पी और क्यू। तो अब इसको विथ रिस्पेक्ट टू पी को विथ रिस्पेक्ट टू वाई और क्यू को विथ रिस्पेक्ट टू एक्स कर दूंगा मैं डिफ्रेंशिएट। तो सिंपली मैं पी को विथ रिस्पेक्ट टू वाई करूँगा तो क्या होगा, माइनस टू बचेगा, क्यू को भी ऐसे करूँगा विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो सिर्फ यहाँ पे टू बचेगा। तो ये टर्म्स मिल गया मेरे को वैल्यूज़, फिर इसको सिंपली मेरे को यहाँ पे पुट करना है ये जो फॉर्मूला है। So this is equal to double integration of ये जो रीजन है यहाँ पे फॉर्मूला क्या हमारा, पहले Q with respect to X minus P with respect to Y, तो क्यू वाला जो टर्म है उसको मैंने यहाँ पे लिख दिया, माइनस ऑफ पी वाला जो टर्म है उसको मैंने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद फॉर्मूला क्या है D x D Y, so D x D Y यहाँ पे लिख दिया मैंने।
हो गया। तो यहाँ पे क्या होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू प्लस टू फोर, तो फोर बाहर आ गया, कांस्टेंट है। तो रीजन आपका डी एक्स डी वाई यहाँ पे हो गया। तो अभी ये वाला जो टर्म है region D x D Y वाला, ये क्वेश्चन के लिए क्या है देखो एक बार। So find the work done in moving a particle once the round ellipse. तो यहाँ पे ये जो इक्वेशन दिया है, ये वाला जो इक्वेशन दिया है ये ELLIPSE का है। तो ये जो नीचे वाला टर्म्स रहता है, ये एक्स के नीचे वाला ये ए स्क्वायर है, वाई के नीचे वाला बी स्क्वायर है। तो ए का वैल्यू क्या है, फोर है, और बी का वैल्यू क्या है, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है। सो ए और बी का वैल्यू हमको मालूम पड़ा यहाँ पे। But area of ellipse is pi A B, तो ये उसका फॉर्मूला है, इसको मैं वहाँ पे डालूंगा तो क्या होगा, फोर हमारा जो वर्क डन है that will be four into pi into A into B. तो ए बी का वैल्यू हमने यहाँ पे निकाला है, तो सिंपली वो पुट कर देंगे, that is four into three, so four four ज़ा सिक्सटीन एंड सिक्सटीन थ्री ज़ा forty eight, and then pi वैसे ही लिख देंगे। तो ये हो गया क्वेश्चन, हमारा वर्क डन निकल गया फोर्टी एट पाई। तो ये एक क्वेश्चन था एग्जाम्पल। तो ये क्वेश्चन सिक्स मार्क्स या एट मार्क्स के लिए आते हैं, GREEN'S THEOREM। तो पहले तो हमारा ये फॉर्मूला याद रहना चाहिए, फिर उसके बाद हमको वर्क डन निकालने के लिए क्या है formula, F bar dot product of D R. So यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट है, तो आई इंटू आई वन होता है, जे इंटू जे वन होता है, के इंटू के वन होता है, और आई इंटू जे जो रहता है वो सब ज़ीरो होता है, तो वो हम लिखते नहीं है डायरेक्टली, जो वन होता है सिर्फ वही लिखते हैं हम। तो उस तरह से हमको P D x plus Q D Y के फॉर्म में मिल गया, तो उसको हमने यहाँ पे फर्दर किया, this is equal to this, and then ये रीजन हमने सॉल्व किया, ये वैल्यूज़ हमने पुट किया, that is P हमको मिला, तो उसको डी एक्स डी वाई वो सब किया। यहाँ पे जो टर्म्स यूज़ है वही किया, जैसे कि Q with respect to X चाहिए था तो उसे वही लिया, और यहाँ पे P with respect to Y चाहिए था तो यहाँ पे वही लिया। सो ये हो गया था एक टाइप ELLIPSE का यहाँ पे। So that's all, thank you.